हेलो दोस्तों, S.k Electronic's work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप अच्छे रहोगे। ये बुश कंपनी की मेरे पास 24 इंच यानी कि 24 इंच की LED TV repair होने के लिए आई है। कस्टमर का कहना यह है कि सर ये अपने आप ही चलती चलती दिक्कत करने लगी थी, मैंने बंद करी थी, अगले दिन आकर मैंने देखी तो इसमें प्रॉब्लम क्या है। पहले मैं मॉडल नंबर दिखा देना चाहता हूँ, L E D two four D N glass. Glass तो ये मतलब आगे ग्लास चढ़ाओ पैनल पे। तो उसने प्रॉब्लम क्या बताई कि इसमें सिर्फ रेड लाइट जल रही है, पावर बटन भी दबा रहा हूँ उससे कुछ नहीं हो रहा, और रिमोट से दबा रहा हूँ उससे भी कुछ नहीं हो रहा। तो हमने देखिए एलईडी टीवी को ऑन किया और यहाँ पे भी रेड आ जाएगा, वो शायद मुझे लगा सीरीज बला फील गया है। हाँ मुझे आगे की तरफ करना होगा। अब देखिए चल गया होगा। हाँ ये देखिए हमारी एलईडी टीवी चल गई, यानी कि रेड लाइट आ गई, लेकिन हमारी डिस्प्ले कोई भी नहीं आई, इसमें बुश वगैरह लिखा हुआ नहीं आया, मतलब जो कंपनी आती है लिखी हुई लोगो वगैरह आता है वो कुछ नहीं आया है। ठीक है, आपने देख लिया प्रॉब्लम क्या है। अपने आप ऑटो चल जाती थी, लेकिन हम फिर भी देखिए पावर का जो लास्ट वाला बटन है ये अच्छे से दबा रहे हैं, देखिए कुछ भी नहीं हो रहा है। और जो इसकी पावर की जो लाइट है वो भी बहुत डिम लो हो रही है, मतलब ग्लो जो होती है, बल जलती जो है लाइट, वो भी काफ़ी ज़्यादा डिम ग्लो हो रही है। तो इसका मतलब हमारे मदरबोर्ड में ही कुछ ना कुछ ऐसा फॉल्ट है जिस वजह से दिक्कत आ रही है। तो देखिए दोस्तों मैं काफ़ी टाइट दबा रहा हूँ, सबसे लास्ट वाला बटन है, ये देख सकते हैं मेरी उंगली उसी पे है। कभी आप ये समझो कि भाई धोखाधड़ी वाला काम है नहीं है हमारे पास, क्योंकि हमारी खुद की शॉप है, यहाँ पे कुछ ना कुछ नया सिखाते हैं। चलिए करते हैं इसको रिपेयर करते हैं ओपन, क्या समस्या ये होगी। इस प्रॉब्लम को बोलते हैं स्टैंड बाई प्रॉब्लम। मतलब आपका एलईडी टीवी सिर्फ स्टैंड बाई में पड़ा रहता है, उसे रिलीज नहीं होता है, यानी कि वो सिर्फ एक स्लिप मोड में पड़ा हुआ है, वो ऑन नहीं हो पा रहा है। प्रॉपर ना हो जा ऑन होना होने की वजह क्या रहती है, कैसे करना है, ठीक प्रॉपर आपको समझाएंगे, वीडियो को लास्ट तक देखना। और जो चैनल पे नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, बहुत मेहनत लगती है बनाने में, एक लाइक भी कर देना, आपके लिए बिल्कुल फ्री में सिखा रहे हैं, ये बहुत बड़ा उपकार है आपके लिए। चलो दोस्तों खोलते हैं इसको, देखते हैं क्या है। जल्दी से इसके पेज खोल लेते हैं, आपका समय बिल्कुल भी नहीं लेंगे। पेज खोलने के लिए हम वीडियो करते हैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड, और अभी आपको दोस्तों दिखाते हैं। देखिए दोस्तों जब ऐसी हमारी कंडीशन बनती है एलईडी टीवी में, सबसे पहले हमें क्या चेक करना होता है, हमारे एलईडी टीवी के अंदर जो आजकल की एलईडी टीवी आ रही है इसमें 12 वोल्ट और 24 वोल्ट, 24 वोल्ट हमारी बूस्ट होके वही 40 से प्लस प्लस पहुंच जाती हैं, वो हमें ये 2-3 वोल्टेज कंफर्म करनी होती है। और जो हमारी मेमोरी आईसी होती है इसके अंदर, उस पर हमारी 3.3 वोल्टेज कंफर्म करनी होती है। तो ये सभी चीज़ें हमें कंफर्म करने के बाद तब हमें फॉल्ट पे काम करना होता है। अगर आपकी ये वोल्टेज ओके हैं तो फ्लैश आईसी रिप्लेस करनी होती है या उसको सॉफ्टवेयर करना होता है, या दोस्तों अगर हमारी ये वोल्टेज नहीं है तो वोल्टेज पे काम करना होता है, वो क्यों नहीं आ रही है। तो सबसे पहले इस बैक पैनल को हमने खोल लिया है। बैक पैनल को खोलने के बाद स्पीकर का कनेक्टर हटा देते हैं।
और ये जो मेन लीड का सिस्टम है इसको भी हटा लेते हैं, मतलब जो काम करने में आसानी हो। और एक चीज़ याद रखनी है, जब भी आप LED TV repair कर रहे हैं तो दोस्तों आपके ग्लास के नीचे कुछ नहीं होना चाहिए। ग्लास का मतलब पैनल के नीचे कोई पेच वेच ना हो, सफाई हो, काउंटर आपका साफ़ हो। तो यहाँ से हम ये मेन लीड का पोर्शन हटा दिया और यहाँ से इसका पैनल भी इसमें लगा रहने दें, जिससे कि आपको ये पता लग जाए कि LED TV ऑन हो गया या नहीं हो गया, क्योंकि हम अपना भी पैनल लगा सकते हैं, लेकिन नहीं, जो इसका है जेन्युइन तरीके से आपको समझाने के लिए, हम अपने तरीके से नहीं, आपके समझाने के तरीके से रिपेयर करेंगे इस एलईडी टीवी, ठीक है। अब देखिए हमने ये इसका जो एलईडी पैनल और सेंसर है ये खोल के रख दिया। अब आपके सामने यहाँ पे LED टीवी ओपन हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब हमें करना क्या है दोस्तों, हम इसके अंदर पावर देंगे और टेस्टिंग करेंगे। आपको जूम करके मैं साइड में शो कर दूंगा जो भी मैं टेस्टिंग करूंगा। मैंने मल्टीमीटर लिया, इसको डीसी मोड पे लगाया। डीसी मोड यानी कि जहाँ से आप बैटरी सिंबल होता है, डीसी मोड पे लगाया बैटरी के सिंबल पे। इसके अंदर हम पावर देंगे। पावर देने के बाद इसमें एसएमडी डायोड लगा होता है, एक हमारा दोस्तों बैकलाइट के लिए पावर होती है, तो ये वोल्टेज चेक करनी होगी हमें। तो एक प्रोब इसकी ग्राउंड पे कर देंगे हम, ठीक है। एक प्रोब हम इसे ग्राउंड पे करेंगे अभी। एक प्रोब ग्राउंड पे रखने के बाद जो यहाँ पे एसएमडी डायोड लगाया बड़े वाला, उस पर बारह वोल्ट देखें, देखिए प्रॉपर आ रही है बिल्कुल ओके। और यहाँ पे दोस्तों जो एक छोटा डायोड है बैकलाइट के लिए, इस पर पूरी वोल्टेज आ रही है, देखिए चालीस ही आ रही है, जो कि हमारी बिल्कुल करेक्ट वोल्टेज है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे हमारी ये चिपाई सी लगी हुई है, जिसे दोस्तों मेमोरी आईसी बोलते हैं। इसकी पिन नंबर वन पे थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट आते हैं, यहाँ पे कोई नहीं है। जैसे मैं इसकी पिन को हल्का सा नीचे प्रेस कर रहा हूँ तो मुझे कुछ मिली वोल्टेज प्रेजेंट होते हुए दिखाई दे रहे हैं मीटर के अंदर। तो इसका मतलब क्या हुआ, या तो हमारे दोस्तों बोर्ड में लीकेज है, या हमारे जो ये आईसी है दोस्तों इसकी पिन है ये ड्राई सोल्ड हो चुकी है, मतलब काफ़ी ज़्यादा कार्बन लग जाए। अब क्या होता क्या है मैं आपको समझा देता हूँ। जहाँ पर ये बोर्ड बनते हैं एसएमडी मशीन द्वारा बनाए गए होते हैं, वो बहुत जल्दी जल्दी लगाती है, तो काफ़ी बार हल्की सोल्डिंग हो जाती है। कुछ समय बाद वो क्या होता है, ड्राई होने के कारण वो हमारी डिसोल्डिंग, मतलब एक तरह से वो प्रिंट पे से अपनी वोल्टेज पे से जहाँ से काम करना चाहिए वो हट जाती है, मतलब हल्का सा ड्राइनेस बनाती है। तो वो क्या फॉल्ट बनता है, जब हमारी मेमोरी नहीं होती तो स्टैंड बाय से रिलीज़ होने की प्रॉब्लम बन जाती है। तो यानी कि सॉफ्टवेयर का एक इसका दिमाग है, जब इसका जब तक दिमाग नहीं चलेगा आदमी, जब तक वो कैसे हाथ पैर चलाएगा अपने हिसाब से, फिर तो सुन पड़ा रहेगा। इसी हिसाब से दोस्तों ये भी वही सीन आ रहा है। यहाँ पे देखिए हमने चेक किया और हम इसे एसएमडी मशीन से हीट किया और इस आईसी को दोस्तों हमें एक बार हटा करके दोबारा लगाना होगा, अच्छे से सोल्ड करके दोबारा लगाना होगा। उससे होगा क्या दोस्तों, हमारी अगर इसी की प्रॉब्लम होगी तो हमारा दोस्तों यहाँ पे वोल्टेज वगैरह आकर के LED TV automatic run हो जाएगा ऑन करते ही, इसकी प्रॉब्लम नहीं होगी तो दोस्तों हमारा सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम हो जाएगी, वो क्लियर कर देंगे, आपको बता देंगे कैसे करना है। बहुत सिंपल है उसका भी प्रोसेस। तो यहाँ पे हम दोस्तों ये हमने हीटिंग गियर के इसे अच्छे से यहाँ से आईसी को कर लिया है, थोड़ा सा इसे क्लीन कर लेंगे। अब हमने हल्का सा पेस्ट गिरा उस पर और इस पर हीटिंग मशीन चला दी।
तो इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे और हल्का सा पीसीबी क्लीनर से इसको अच्छे से साफ़ कर लेंगे। ठीक है, तो ये देखिए अच्छे से हमें क्लीन कर लेना होगा। आईसी के आसपास भी क्लीन कर लेना होगा, मेमोरी आईसी के आसपास बहुत अच्छे से क्लीन करना होगा। और जो आपका सप्लाई के अंदर मॉसफेट लगा हुआ है एन चैनल का, उसको भी आप अच्छे से साफ़ कर लेना है, क्योंकि ये प्रॉब्लम सप्लाई की वजह से भी बन जाती है। तो जब क्लियर अच्छे से क्लीन करने के बाद एक बार दोस्तों फिर से ही आपको हीटिंग मशीन से थोड़ा थोड़ा टेम्परेचर दे देना है। इससे बेनिफिट क्या होगा, जितनी भी इसकी लीकेज यहाँ पे जितनी मॉइस्चर वगैरह होगा वो सब साफ़ हो जाएगा अच्छे से, एकदम मतलब मस्त तारो ताज़ा हो जाएगी एलईडी टीवी आपका। तो यहाँ तक दोस्तों हमने इतना काम करने के बाद काफ़ी अच्छे से पीसीबी को क्लीन कर लिया है और आईसी को हटा करके दोबारा से लगा दिया मेमोरी आईसी को। तो अब ज़रा एक बार सेट को ऑन करके देख लेते हैं क्या सेट ऑन हमारा होता है ऑन या नहीं होता है। तो आप आईसी को ठंडा हो जाने दें, जब ठंडी हो जाए तब आप ऑन करके देखें। तो देखिए स्टैंड बाई की लाइट आई, तुरंत ही ये चली गई। तो यानी कि हमारी स्टैंड बाई शायद रिलीज़ हो चुकी है एलईडी टीवी। तो अभी मीटर को एक तरफ करते हैं और अभी एलईडी टीवी को देख लेते हैं। ठीक है जी, अभी देख लेंगे यहाँ पे कंडीशन क्या बनी हुई है, तो हम देख लेते हैं। ये देखिए, ये देखिए भाई हमारी एलईडी टीवी ऑन हो चुकी है प्रॉपर। आपके सामने है, आपके सामने बिल्कुल लाइव रिपेयर किया, जो हुआ आपके सामने हुआ, हमें भी नहीं पता था क्या था, सील लगी हुई थी एलईडी टीवी पे, हमें नहीं पता था इसमें क्या होना है क्या नहीं, लेकिन हमने जो प्रोसेस आपको बताया ये प्रोसेस आपको कंप्लीट करना है और आपका LED TV hundred one percent repair हो जाएगा। अगर इससे भी और भी इससे भी काम नहीं चलता तो हमने और भी वीडियो दोस्तों बना रखी है अपने चैनल पे, हमारे चैनल पे जाके देख सकते हो। देखिए एलईडी टीवी को बंद करके चालू किया, फिर से देखिए दोस्तों अपना बुश वगैरह लिखा चुका है और एलईडी टीवी बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहा है। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बता देना, वीडियो अच्छे तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।